हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK 2020 YouTube channel की NCERT वीडियो सीरीज में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा सब्जेक्ट है indian constitution and Polity, और इस सब्जेक्ट में आज हम कौन से टॉपिक की चर्चा करने वाले हैं, तो आज का हमारा टॉपिक है अभी तक किए गए कुछ प्रमुख संविधान संशोधन। आप चाहे कोई भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपके सिलेबस में indian constitution है तो हमारे इस वीडियो से आपको निश्चित तौर ही मदद मिलने वाली है। तो यह वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। लास्ट में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। तो हमारा आज का टॉपिक अभी तक किए गए कुछ प्रमुख संविधान संशोधन। दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन के लिहाज से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए स्टार्ट करें। तो पहला संविधान संशोधन किया गया 1951 में, यानी कि 1951 में, जिसका संबंध भूमि सुधार से था। तो संपत्ति के अधिकार को सीमित करने के लिए अनुच्छेद 31 क व अनुच्छेद 31 ख जोड़े गए और भूमि सुधार को न्यायिक समीक्षा से मुक्त करने के लिए नौवीं अनुसूची भी जोड़ी गई। एक बार फिर से देख लो कि संपत्ति के अधिकार को सीमित करने के लिए अनुच्छेद 31 क व अनुच्छेद 31 ख जोड़े गए और भूमि सुधार को न्यायिक समीक्षा से मुक्त करने के लिए नौवीं अनुसूची भी जोड़ी गई। और अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों के लिए विशेष प्रावधान करने के उद्देश्य से 15(4 भी जोड़ा गया। और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर तीन निर्बंधन, यानी कि लोक व्यवस्था, अपराध उद्दीपन तथा विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध लागू किए गए। दोस्तों मैं पहले संविधान संशोधन की बात कर रहा हूं कि अनुसूचित जातियों व जनजातियों के लिए विशेष प्रावधान करने के उद्देश्य से 15(4 जोड़ा गया। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर तीन नए निर्बंधन, लोक व्यवस्था, अपराध उद्दीपन तथा विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध लागू किए गए। और जो इंफॉर्मेशन मैंने आपको बताई इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बताइए। पहले संविधान संशोधन अधिनियम के तहत संपत्ति के अधिकार को सीमित करने के लिए कौन से अनुच्छेद जोड़े गए? क्या पहले संविधान संशोधन अधिनियम के तहत संपत्ति के अधिकार को सीमित करने के लिए कौन से अनुच्छेद जोड़े गए? आपका ध्यान कौन से ऑप्शन पर था? ऑप्शन सी पर, बिल्कुल राइट। सही आंसर है अनुच्छेद 31 क व अनुच्छेद 31 ख जोड़े गए। ओके, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। भूमि सुधार को न्यायिक समीक्षा से मुक्त करने के लिए कौन सी अनुसूची जोड़ी गई?
भूमि सुधार को न्यायिक समीक्षा से मुक्त करने के लिए कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? अनुसूची 9 जोड़ी गई। सही आंसर है ऑप्शन ए। आगे बात करें तो दोस्तों यहां मैं सभी संविधान संशोधन की बात नहीं कर रहा हूं, जो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट आईएमपी है, ऐसे ही संविधान संशोधन की बात कर रहा हूं। ओके, तो यह सातवां संविधान संशोधन 1956 में क, ख, ग और घ श्रेणियों के रूप में चले आ रहे राज्यों के वर्गीकरण को समाप्त कर पूरे भारत को 14 राज्यों व 6 संघ राज्य क्षेत्रों में विभाजित कर दिया गया। क्या दोस्तों, जब भारत देश आजाद हुआ तब क, ख, ग, घ श्रेणियों में हमारे भारत देश को बांटा गया था, विभिन्न श्रेणियों में राज्यों को डिवाइड किया गया था। लेकिन दोस्तों 1956 में सातवां संविधान संशोधन लागू हुआ और पूरे भारत को 14 राज्यों व 6 संघ राज्य क्षेत्रों में विभाजित कर दिया गया और दो या अधिक राज्यों के बीच सामूहिक न्यायालय की व्यवस्था भी की कर दी गई। कौन से? या सातवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत दो या उनसे अधिक राज्यों के बीच सामूहिक न्यायालय की स्थापना की बात भी यह संविधान संशोधन में की गई। चलिए आंसर बताइए, कौन से संविधान संशोधन अधिनियम के तहत क, ख, ग, घ श्रेणियों के रूप में चले आ रहे राज्यों के वर्गीकरण को समाप्त कर दिया गया? तो हमने किसका जिक्र किया? सातवें संविधान संशोधन 1956 में जो राज्यों को क, ख, ग, घ श्रेणियों में विभाजित किया गया था वो खत्म करके 14 राज्यों और 6 हमारे संघ शासित प्रदेशों में विभाजित कर दिया गया पूरे भारत देश को। 1956 में भारत में राज्यों व संघ राज्य क्षेत्रों की संख्या कितनी थी? दोस्तों 1956 में भारत में राज्यों की संख्या थी 14 और संघ राज्य क्षेत्रों की संख्या थी 6। तो सही आंसर बन जाता है ऑप्शन डी। जब संविधान संशोधन हुआ दोस्तों 1956 में, तब भारत देश 14 राज्यों व 6 संघ राज्य क्षेत्रों में बंट गया था। ओके, और 16वां संविधान संशोधन कब हुआ? 1963 में। और इसमें क्या प्रावधान था? तो भाषण व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण सम्मेलन करने का अधिकार तथा संगठन या संघ बनाने के अधिकार पर भारत की एकता व अखंडता के हित में युक्ति युक्त निर्बंधन किए गए। क्या यह 16वें संविधान संशोधन के तहत भाषण व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण सम्मेलन करने का अधिकार तथा संगठन या संघ बनाने के अधिकार पर भारत की एकता व अखंडता के हित में युक्ति युक्त निर्बंधन किए गए। चलिए आंसर दीजिए, सोलहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस के तहत किसके हित में युक्ति युक्त निर्बंधन किए गए थे? तो हाल ही में मैंने आपको बताया कि भाषण व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण सम्मेलन करने का अधिकार, संगठन या संघ बनाने के अधिकार पर युक्ति युक्त निर्बंधन किए गए थे। तो सही आंसर बन जाता है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। आगे दोस्तों चौबीसवें संविधान संशोधन की बात करें, यह हुआ 1971 में। अनुच्छेद 368 के अंतर्गत पारित कोई भी विधि अनुच्छेद तेरह दो में प्रयुक्त विधि शब्द में सम्मिलित नहीं मानी जाएगी। क्या दोस्तों, अनुच्छेद 368 के अंतर्गत पारित कोई भी विधि अनुच्छेद तेरह दो में प्रयुक्त विधि शब्द में सम्मिलित नहीं मानी जाएगी। और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो में संशोधन करके स्पष्ट कर दिया गया कि राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत पारित किए गए संविधान संशोधन विधेयक पर अनुमति देने के लिए बाध्य होगा। दोस्तों हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में यह आर्टिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, क्योंकि संविधान में जब संशोधन किया जाता है तो इसी आर्टिकल को ध्यान में रखा जाता है। तो देखो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो में संशोधन करके स्पष्ट कर दिया गया कि राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत पारित किए गए संविधान संशोधन विधेयक पर अनुमति देने के लिए बाध्य होगा। और दोस्तों आगे बात करें तो 25वां संविधान संशोधन 1971 में और संविधान में एक नया अनुच्छेद 31 ग जोड़कर यह प्रावधान किया गया कि यदि राज्य अनुच्छेद उनतालीस ख और अनुच्छेद उनतालीस ग में वर्णित नीति निदेशक तत्वों को साकार करने के लिए कोई कानून बनाता है तो ऐसे कानून को इस आधार पर अवैध नहीं ठहराया जा सकेगा कि वह मूल अधिकारों से संबंधित अनुच्छेद 14, 19 या 31 का उल्लंघन करता है। दोस्तों संविधान में नीति निदेशक तत्वों की बात अनुच्छेद 36 से लेकर अनुच्छेद 51 तक की गई है। तो यहाँ इनसे जुड़ा हुआ यह संविधान संशोधन 25वां है। कब किया गया? 1971 में। देखो संविधान में एक नया अनुच्छेद 31 ग जोड़कर यह प्रावधान किया गया कि यदि राज्य अनुच्छेद उनतालीस ख और उनतालीस ग में वर्णित नीति निदेशक तत्वों का साकार करने के लिए कोई कानून बनाता है तो ऐसे कानून को इस आधार पर अवैध नहीं ठहराया जा सकेगा कि वह मूल आधारों से, मूलभूत अधिकारों से संबंधित अनुच्छेद 14, 19 या 31 का उल्लंघन करता है। ओके, और दोस्तों जिसे हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, ऐसा संविधान संशोधन यानी कि बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? 1976 में। तो यह बयालीसवां संविधान संशोधन मुख्यतः सरदार स्वर्ण सिंह आयोग की सिफारिशों का मूर्त रूप था। दोस्तों यह हमें याद रख लेना है कि यह बयालीसवां संविधान संशोधन मुख्यतः सरदार स्वर्ण सिंह आयोग की सिफारिशों का मूर्त रूप था और बयालीसवें संविधान संशोधन को लघु संविधान यानी कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। यहां से क्वेश्चन निकल सकता है दोस्तों, याद रखो कई बार इस लाइन में से क्वेश्चन निकले गए हैं। देखो इसके माध्यम से उद्देशिका में तीन महत्वपूर्ण शब्द समाजवादी, पंथ निरपेक्ष तथा अखंडता जोड़े गए। दोस्तों अभी तक उद्देशिका में सिर्फ एक बार परिवर्तन किया गया है और यह तीन शब्द जोड़े गए हैं बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत। तो इसके माध्यम से उद्देशिका में तीन महत्वपूर्ण शब्द समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता जोड़े गए हैं। और संविधान में एक नए अनुच्छेद इक्यावन क को अंतस्थापित करके भारतीय संघ के नागरिकों के लिए 10 मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया, जो कि वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या हो गई है 11, जिसके पीछे की वजह है right to education. Right to education के तहत 6 से 14 साल की आयु के बच्चों के लिए एजुकेशन की व्यवस्था करना सभी माता-पिता का कर्तव्य होगा। तो यह अब वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या हो गई है 11। तो संविधान में एक नए अनुच्छेद इक्यावन क को अंतर्स्थापित करके भारतीय संघ के नागरिकों के लिए 11 मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है और अनुच्छेद 74 को संशोधित करके यह स्पष्ट किया गया कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार कार्य करेगा। एक बार फिर से देख लो कि संविधान में एक नए अनुच्छेद इक्यावन क को अंतर्स्थापित करके भारतीय संघ के नागरिकों के लिए 10 मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है। वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या है 11 और अनुच्छेद 74 को संशोधित करके यह स्पष्ट किया गया है कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार कार्य करेगा। चलिए अब मजेदार क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। कौन से संविधान संशोधन लघु संविधान यानी कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है? कौन सा संविधान संशोधन मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है? तो सही आंसर है बयालीसवां संविधान संशोधन मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। और बयालीसवां संविधान संशोधन मुख्यतः किस आयोग की सिफारिशों का मूर्त रूप था? तो मैंने आपके सामने हाल ही में एक आयोग का नाम लिया जिसका नाम क्या था? नाम था सरदार स्वर्ण सिंह आयोग। तो दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन मुख्यतः सरदार स्वर्ण सिंह आयोग की सिफारिशों का मूर्त रूप था।
और बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत कौन सा शब्द उद्देशिका में जोड़ा गया है? यह कई बार एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि उद्देशिका में सिर्फ एक बार तीन शब्द जोड़े गए हैं, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। यह तीनों शब्द जोड़े गए हैं बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत। तो हमारा सही आंसर बन जाता है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। और संविधान में किस अनुच्छेद को अंतःस्थापित करके भारतीय संघ के नागरिकों के लिए 10 मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है? तो कौन सा दोस्तों आर्टिकल जोड़ा गया है? इक्यावन क। कौन सा? इक्यावन क। तो सही आंसर है अनुच्छेद इक्यावन क को जोड़ के दोस्तों 10 मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है, जिसे हम फंडामेंटल ड्यूटीज कहते हैं। ओके, अब चौवालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? 1978 में। तो मूल अधिकारों के रूप में वर्णित संपत्ति के अधिकार से संबंधित अनुच्छेदों उन्नीस एक च एवं अनुच्छेद 31 को मूल अधिकारों की श्रेणी से निकालकर यह नया अनुच्छेद 300 क अंतर्स्थापित किया गया तथा उसके अंतर्गत संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार बना दिया गया है। दोस्तों संपत्ति का अधिकार पहले हमारा फंडामेंटल राइट था, यानी कि मूल अधिकार था, लेकिन अब इसे कानूनी अधिकार बना दिया गया है। और कौन से अनुच्छेद में यह प्रावधान है? अनुच्छेद 300 क में। यहां से क्वेश्चन निकल सकता है। तो मूल अधिकारों के रूप में वर्णित संपत्ति के अधिकार से संबंधित अनुच्छेदों उन्नीस एक च एवं अनुच्छेद 31 को मूल अधिकारों की श्रेणी से निकालकर नया अनुच्छेद 300 क अंतर्स्थापित किया गया और उसके अंतर्गत संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार बना दिया गया है। और अनुच्छेद चौहत्तर एक को संशोधित करके यह प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद द्वारा दी गई सलाह को मंत्रिपरिषद के पास पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकेगा। क्या दोस्तों, हमारे देश के राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद द्वारा दी गई सलाह को मंत्रिपरिषद के पास पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकेगा। यह अनुच्छेद चौहत्तर एक में संशोधित किया गया है। और अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा के आधारों में से आंतरिक अशांति को हटा दिया गया तथा उसके स्थान पर सशस्त्र विद्रोह को आधार बनाया गया। तो दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत हमारे भारत देश में इमरजेंसी लागू की जाती है, लेकिन आंतरिक अशांति के कारण हमारे देश में इमरजेंसी लागू नहीं की जा सकती। आंतरिक अशांति के बदले एक नया शब्द जोड़ा गया है, वो है सशस्त्र विद्रोह। ओके, और राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा के लिए मंत्रिमंडल यानी कि कैबिनेट की लिखित सलाह को अनिवार्य कर दिया गया है, क्योंकि हमारे देश की यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की मंत्रिमंडल यानी कि कैबिनेट की लिखित सलाह के आधार पर ही राष्ट्रपति हमारे देश में इमरजेंसी की घोषणा कर सकते हैं।
और आपातकाल के दौरान अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत अनुच्छेद 19 के निलंबन के संबंध में यह प्रावधान किया गया कि ऐसा तभी किया जा सकेगा जब आपात की उद्घोषणा युद्ध अथवा बाह्य आक्रमण के आधार पर की गई हो। साथ ही यह भी स्पष्ट किया गया कि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के आधार पर अनुच्छेद 20 और 21 को निलंबित नहीं किया जा सकेगा। दोस्तों, हमारे भारत देश में इमरजेंसी लागू की गई थी और वर्ष था नाइनटीन 1975, ओके, 1975 में। तो उनके बाद जो संविधान संशोधन किया गया है 1976 में, तो यह क्यों प्रावधान ऐसा किया गया, जिसके पीछे की वजह है 1975 की हमारे देश में लागू की गई इमरजेंसी। तो बाद में क्या परिवर्तन किया गया कि राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा के लिए मंत्रिमंडल की लिखित सलाह को अनिवार्य कर दिया गया है। और आपात के दौरान अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत अनुच्छेद 19 के निलंबन के संबंध में, यानी कि 19, अनुच्छेद 19 जिसमें दोस्तों प्रेस की स्वतंत्रता का जिक्र किया गया है, तो अनुच्छेद 19 के निलंबन के संबंध में यह प्रावधान किया गया है कि ऐसा तभी किया जा सकेगा जब आपात की उद्घोषणा युद्ध अथवा बाह्य आक्रमण के आधार पर की गई हो। साथ ही यह भी स्पष्ट किया गया है कि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के आधार पर अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 को निलंबित नहीं किया जा सकेगा। दोस्तों यह भी याद रख लो कि यदि हमारे देश में इमरजेंसी लागू हो जाती है तो कौन से अनुच्छेद निलंबित नहीं होते? अनुच्छेद 20 और 21, क्योंकि जीने का अधिकार सबको है। चलिए आंसर दीजिए, बाह्य आक्रमण के दौरान कौन सा अनुच्छेद निलंबित नहीं किया जा सकेगा? तो बाह्य आक्रमण के दौरान अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 निलंबित नहीं किया <coughs> निलंबित नहीं किया जाएगा। सही आंसर बनता है ऑप्शन डी, बी और सी दोनों। लेकिन यह है प्रेस के मामले में अनुच्छेद 19, ओके, विचार वाणी की अभिव्यक्ति के मामले में, ओके, तो अनुच्छेद 19 निलंबित हो जाएगा, 20 और 21 निलंबित नहीं होंगे। आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार बना दिया गया है? तो कौन से आर्टिकल के तहत दोस्तों? हाल ही में मैंने आपको बताया अनुच्छेद 300 क के तहत जो संपत्ति का अधिकार है वो अब बन गया है कानूनी अधिकार। सही आंसर है ऑप्शन सी। निम्न में से किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा के आधारों में से आंतरिक अशांति को हटा दिया गया तथा उसके स्थान पर सशस्त्र विद्रोह को आधार बनाया गया? दोस्तों कौन से अनुच्छेद में? तो याद रखो अनुच्छेद तीन सौ बावन। क्या अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत हमारे देश में जो आंतरिक अशांति के कारण जो इमरजेंसी लागू हो जाती है उनके बदले आंतरिक अशांति नहीं बल्कि अब देश में सशस्त्र विद्रोह हो जाता है, तो ही अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत देश में इमरजेंसी लागू कर सकते हैं।
अब बावनवा संविधान संशोधन 1985 मोस्ट आईएमपी है। देखो, इसके माध्यम से संविधान में दसवीं अनुसूची शामिल की गई। क्या? बावनवा संविधान संशोधन के तहत हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दसवीं अनुसूची शामिल की गई। और दसवीं अनुसूची का संबंध किससे है दोस्तों? दल बदल कानून से है। तो जिसका मूल उद्देश्य दल बदल एवं अन्य आधारों पर संसद तथा राज्य विधानमंडल के सदस्यों की निर्हरता यानी कि इनएलिजिबिलिटी से संबंधित प्रावधानों को निर्धारित करना था। एक बार फिर से देख लो, क्योंकि वर्तमान में यह ट्रेंड चला है कि किसी एक पार्टी में ये यदि योग्य जगह नहीं मिल पाती है तो वो पार्टी चेंज कर लेता है। तो यह दल बदल कानून किसको लागू होता है? एक तो राज्य विधानमंडलों को और संसद को। देखो, इसके माध्यम से संविधान में दसवीं अनुसूची शामिल की गई, जिसका मूल उद्देश्य दल बदल एवं अन्य आधारों पर संसद तथा राज्य विधानमंडल के सदस्यों की निर्हरता यानी कि इनएलिजिबिलिटी से संबंधित प्रावधानों को निर्धारित करना था। चलिए आंसर दीजिए। दल बदल एवं अन्य आधारों पर संसद तथा राज्य विधानमंडल के सदस्यों की निर्हरता से संबंधित प्रावधान किस अनुसूची में किए गए हैं? तो हाल ही में हमने कौन सी अनुसूची की बात की? दसवीं अनुसूची में यह दल बदल कानून है। ओके, सही आंसर है ऑप्शन डी। और दोस्तों इकसठवां संविधान संशोधन किया गया है 1988 में, यानी कि 1988 में। तो इसके द्वारा साधारण चुनावों में मतदान के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु जो 21 वर्ष थी वो घटाकर कर दी गई 18 वर्ष। क्या यह इकसठवां संविधान संशोधन दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कब किया गया? 1988 में। और 1988 के बाद यदि आप वोट देना चाहते हैं तो आपकी आयु 21 वर्ष से अधिक नहीं बल्कि 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। यह इकसठवां संविधान संशोधन कहता है। तो इसके द्वारा साधारण चुनावों में मतदान के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। चलिए आंसर दीजिए। इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा साधारण चुनावों में मतदान के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु को 21 वर्ष से घटाकर कितने वर्ष कर दिया गया है? तो कितने वर्ष जो वर्तमान में भी है 18 वर्ष कर दिया गया है। चलिए यहाँ हम हमारे भारत देश के जो संविधान में प्रमुख संशोधन किए गए हैं इनमें से हमने यह पहला पार्ट देखा, अभी दूसरा पार्ट कल लॉन्च करने वाले हैं, वो भी देखना मत भूलिएगा। चलिए क्विट करें वीडियो को, लेकिन लाइक करें और इस वीडियो की लिंक आपके दोस्तों को शेयर करें। बाद में इस वीडियो को क्विट करें। Good bye.